Hi honey bees, welcome to coffee bees. तो मैंने नेहा की थी एक जो है कम्युनिटी पोस्ट चेक करी थी, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा गलत लगी, जिसमें उन्होंने लिखा है कि earthmom के रिएक्शन से अब मैं परेशान हो चुकी हूँ, सिर्फ मेरे पीछे वो पढ़कर मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। अगर मेरी तबीयत ख़राब होती है तो इसकी ज़िम्मेदार सिर्फ earthmom होगी, क्योंकि अब मेरा जीना मुश्किल कर रही है। उसके बाद जो है मैंने Manisha की भी कम्युनिटी देखी, जहाँ पर Manisha ने लिखा था कि अब हमारे बीच में अगर कुछ भी होता है तो उसकी ज़िम्मेदार वो औरत होगी, यानी कि नेहा, क्योंकि पिछले जो है कुछ सालों से हमारे साथ जो भी हो रहा है, डेढ़ साल से, उसकी ज़िम्मेदार सिर्फ और सिर्फ वही है। वो हमारे बीच में आई है और शादीशुदा ज़िंदगी में घुस कर जो है उसने पूरा घर बर्बाद कर दिया है। अगर मेरा रिश्ता ख़राब होता है और मुझे कुछ भी होगा तो इसकी ज़िम्मेदार सिर्फ नेहा है। भाई साहब ये क्या ब्लेम ग्लेम वगैरह रखा है, दोनों की दोनों ही गलत है। सबसे पहले earthmom के मैं बारे में बात करती हूँ, जो नेहा ने बोला कि earthmom की वजह से मेरा जीना हराम हुआ है। देखिए एक ऑप्शन होता है आपके पास, उनका काम है ये रिएक्शन देना। और दूसरी बात कि अगर कोई, देखो हर किसी का ओपिनियन अलग है, और Manisha को वो सपोर्ट करती है ना कि Sachin को, ठीक है। वो हम हमेशा वो Manisha को ही सपोर्ट करती है, Manisha को फेवर करती है, ये उसका पर्सनल ओपिनियन है। और Manisha जो है मुझे भी कहीं गलत नहीं लगती, सही भाई कर रही है, तो उसमें उसने कहाँ कुछ गलत बोला। दूसरी बात, ना कभी वो आपका नाम लेती है, ना कभी उसने आपका कुछ भी यूज़ किया, तो आपको क्यों दिक्कत हो रही है। तीसरी बात कि जब हम किसी इंसान से परेशान होते हैं, फॉर एग्जांपल मैं अगर किसी से परेशान हूँ तो मेरे पास तीन ऑप्शन है। मैं जहाँ पर मेरे बारे में बात हुई उस वीडियो को फुल टू इग्नोर कर दूँगी, मैं देखूँगी नहीं कि वो उसमें आपको जो अप्रिय लगे, अच्छा नहीं मैं बोलूँगी अप्रिय, कि जो आपको सुनना पसंद नहीं है वो अप्रिय जो अगर लगे आपको, अगर वो उसने वो बोला है तो आपके पास ऑप्शन है, आप उस चीज़ को, उस वीडियो को इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। तीसरी बात कि अपनी हेल्थ पे कैसे आप असर ला सकते हो भाई, इतना कुछ होता है। देखो बोला तो Sachin के बारे में भी बहुत कुछ जाता है, हर कोई धज्जियाँ उड़ा रहा है, तो ये किसी को भाई ये बोलना किसी भी रिएक्शनिस्ट को कि उसकी वजह से मुझे ये हो जाएगा, सरासर गलत है। तीसरी बात, वो एक बहुत अच्छी लेडी है। earthmom के बारे में मैंने कभी आपको बताया नहीं। देखो और ओपिनियन हर किसी का अलग अलग हो सकता है, जैसे कि बहुत बहुत ही चीज़ों में हमारे ओपिनियन मैच ना होते, लेकिन पर्सनली वो बहुत अच्छी लेडी है। आपको पता होगा जब मुझे आज से लगभग छः सात महीने मेरे चैनल के साथ कुछ हुआ, उस टाइम पे उन्होंने मुझे, मतलब हमारी रात के लगभग बारह एक बजे बात हुई थी और उन्होंने मुझे डेढ़ घंटे तक सांत्वना दी थी, समझाया था कि होता रहता है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम अपने वो करो। और बहुत अच्छी लेडी है, सही सलाह वो देते हैं अच्छे। तो ऐसा नहीं है कि वही आपको कुछ वो टारगेट कर रही है, ऐसा कुछ भी, वो उनका ओपिनियन है पर्सनल। और Manisha को वो सपोर्ट करते हैं, फेवर करते हैं, ना कि Sachin को। तो उनके बारे में ये बोलना कि वो मुझे टारगेट कर रही है, वो आपको टारगेट नहीं कर रही है, वो किसी को सपोर्ट कर रही है, हर किसी का अलग अलग हो सकता है। आपको अगर वो उनके ओपिनियन पसंद आए आप फुल टू इग्नोर कर सकते हो, आप देखो मत, जो आपको पता ही है कि आपके बारे में कुछ बोला जा रहा है तो सुनना क्यों, है ना। तो ये तो हो गई नेहा की बात। अब बात करते हैं Manisha रानी की बात। Manisha रानी ने जो कम्युनिटी लगाया है कि हमारे बीच में अगर कुछ भी होता है, रिश्ता ख़राब होता है और मुझे कुछ भी होता है तो इसकी जिम्मेदारी नेहा की है। नेहा तुम्हारे बीच में से हट गई बहुत टाइम पहले ही, है ना। नेहा चुपचाप ससुराल जा रही थी। अब देखो रिश्ता कैसे ख़राब हुआ, नेहा चुपचाप अपने ससुराल जा रही थी। तुम्हारा पति अगर जाने देता चैन से उसको ससुराल, तुम्हें समझाना चाहिए था। अगर तुम्हें थोड़ी अक्ल होती ना, तुम समझाते कि जाने दो, हो गया सो हो गया, शादी के बाद करेंगे, शादी हो जाती, सब कुछ हो जाता। अब जो अगला उसका फियांस था, लोगों को चाहे जितना दूध का धुला लगे वो दूध का धुला नहीं था। उसने क्या करा था, हमारी बेटी, हमारी बेटी, लेकिन जैसे engagement टूट गई, अब अब याद है बेटी तो वो भाई उसी की है, नेहा की, और जो इस दुनिया में नहीं आशीष जी उनकी, ठीक है। असली जो लगाव है वो माँ को ही होता है अपनी बेटी के साथ। तो जो अब तो मुंह बोले बाप बनने वाले थे, अब याद भी है बेटी को, याद भी करते हो कभी? बेटी बेटी कर रहे थे वीडियोस में, इंस्टाग्राम शॉर्ट्स पे और जो रील्स वगैरह में, अब बेटी याद भी नहीं होगी, है ना। उस बेटी की माँ को जो है पूरी दुनिया में बदनाम करने के लिए किसने उकसाया था? आपने। वो जो एक्स जो है, जो फियांसे नेहा का, उसी ने ना। अगर वो इतना समझदार होता, इतना सही संस्कारी होता ना, तो उस टाइम पे बोलता कि नहीं एक औरत है, फिलहाल वो उसकी फियांसी थी, ठीक है। जब वो बात हो रही थी Sachin से, उसको समझाता कि नहीं देखो जो भी है शांति से आओ, हम सामने आमने सामने बैठकर बात करते हैं, मैं नेहा से भी पूछूंगा, तुम भी अपना वो करना, हम निपटा देते ऑफलाइन जो भी मामला है। नहीं, उसने बोला तुम्हारा जो भी है तुम ऑन कैमरा लाओ, है ना। तुम्हारी फियांसी थी उस टाइम पे, तो तुम जो बेटी बेटी कर रहे थे उसकी माँ थी, तो तुमने उस इंसान को, जबकि पता है कि वो जो एक घायल शेर टाइप है कि भाई उसको बहुत बुरा लगा कि उसके साथ धोखा हुआ है, तो उसको और प्रवोक किया कि आए और जो है बोले दुनिया के सामने, धज्जियां उड़ाए एक औरत की। वैसे उसने कम नहीं उड़ाई, लेकिन उसने भी, वो भी कुछ कम नहीं, दूध का धुला सीधा लगता उतना सीधा है नहीं, ठीक है, रोकता है। अगर उसकी जगह उनकी बहन होती तो क्या वो किसी को ये बोलता कि आओ तुम ऑनलाइन करो ये सब? करता नहीं करता। बोलता कि आओ हम चुपचाप सामने आमने बैठकर जो है सारा मामला निपटाते हैं, है ना। नहीं, उसने तो बोला तुम लाओ, पूरे इंटरनेट पे बात करो। उसको पता है कि वो इंसान किस दिमाग का है, वो करेगा। दूसरा कि भाई उसको, उसने सुन लिया कि नेहा ने क्या बोला कि भाई उस हूतिये को मैंने जो है वो कर दिया वगैरह वगैरह, उसने डिलीट कर दी कमेंट, उसको और बुरा लग गया। यही चालबाज है ना, दूसरे फ़ोन से सुना दिया उसको कि देखो तुम्हारी इतनी रिस्पेक्ट है, और गुस्सा आ गया और दुनिया के सामने उसने सारा कुछ ये कर दिया, ठीक है। तो Manisha रानी, अगर आपका पति जो है आराम से जाने देता था, और मुझे ना, मैंने Manisha के भी ब्लॉग देखो, बेचारी मुझे लगता है एकदम भोली भाली सी लड़की है, उसको ज़्यादा वो चालबाज नहीं है जितना लगती थी। वो आदमी के पास वो चैनल का एक्सेस है जिस वजह से वो कुछ भी नहीं कर पा रही, और manisha shorts उसके पास है। तो आ, Manisha अगर अभी भी तो मुझे लगता है ये एकदम भोली है अभी भी जो है, सोचो जो इंसान अपने पति को पाने के लिए हर हद पार करने के लिए रा, राज़ी हो, जैसे कि उसका पति ना earthmom की लाइव में बोल रहा था कि लखनऊ में कोई सृष्टि है वो लेकर जाने वाली थी, आओ वहाँ पे तंत्र मंत्र ये वो, सोचो कितना प्यार करती होगी, अंधा प्यार उस आदमी से कि उसके, उसको पाने के लिए, रिश्ते नॉर्मल करने के लिए इस हद तक वो जा रही है कि ये सब पढ़ी लिखी होने के बावजूद ये सब कर रही है, तंत्र मंत्र वशीकरण ये सब कुछ नहीं होता है भाई। और उसने कुछ भी नहीं कराया, और तुम भी ये सब मत करो, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दो, अपने फ्यूचर पे ध्यान दो, ये सब मामलों को छोड़कर जिसने तुम्हारी पहले कदर नहीं करी अब क्या करेगा, उसको अपने हाल पे छोड़ दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तीसरी बात कि भाई अगले को क्यों ब्लेम करना, जब तुम्हारे रिश्ते में ही खोट है, जब तुम्हारे रिश्ते में यही है, तुम्हारे पति ने कितना जलील किया था याद है? चलो नेहा ने तो बोल दिया कि बिल्कुल रोना नहीं, बिल्कुल रोना नहीं, तुम्हारे पति ने क्यों नहीं स्टैंड लिया? तुम बैकग्राउंड में बैठे, तुम्हारा चेहरा पूरा एकदम वो फीका पड़ गया था, तुम्हें पता है गलत है, क्यों अपने साथ गलत होने दिया, क्यों नहीं बोली कि नहीं मैं माफ़ी नहीं मांगूँगी, है ना? तो इतना दबा के रखता है वो आदमी, अभी भी तुम्हें दबा ही रहा है, अभी भी तुम्हें जो है मैनिपुलेट कर रहा है बहुत, ठीक है? मैनिपुलेट मत हो, अपने आप को परेशान मत करो, अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। ये ये बहुत बड़ा मैनिपुलेटिव आदमी है भाई। और मैंने जो लाइव में सुना, बाप रे बाप, पहली बात तो जो लेडीज़ है इसके साथ कैसे लाइव में कंफर्टेबल थी मुझे समझ नहीं आया ऐसे आदमी के साथ बात ही क्यों करना ऐसे आदमी से। और भैया भैया बोलकर इज्जत देना, ये इज्जतदार आदमी है, ये इज्जत लेने लायक आदमी है, इसको इज्जत ये डिजर्व करता है कि कोई इसकी रिस्पेक्ट करे। तीसरा, कोई ऑडियंस थी पैनल में, तो उसने कुछ सवाल पूछा कि ऐसा ऐसा, तो बोलते तुम होती कौन हो, you are no one, मैं आपको नहीं आ, मैं आपको आंसरेबल बिल्कुल भी नहीं करूँगा, मैं बिल्कुल भी जवाब नहीं दूंगा। भाई उसी ऑडियंस के साथ उससे जो है उन वजह से तुम्हारा घर चलता है, ठीक है? तुम जिसको बोल रहे हैं कि तुम कौन हो, उन्हीं की वजह से, एक एक ऑडियंस की वजह से एक मिलियन व्यूज़ होते हैं। अगर वो अगर देखेगी नहीं तो तुम्हारा घर चलेगा कैसे? तो ये इतनी बदतमीज़ी, इतनी ज़्यादा एटीट्यूड किस बात का, इतना घमंड किस बात का? आपने कोई राष्ट्रपति पुरस्कार लाने वाला काम नहीं किया है, एक भाई बहन के रिश्ते की आड़ में गंध मचाया है, है ना? शर्म आनी चाहिए पहले तो। इतना कॉन्फिडेंस, इतना जो है घमंड से बात करना, अभी भी इस आदमी का घमंड कम नहीं हो रहा है। कहता है कि मैं किसी के बाप का गुलाम हूँ क्या? मैं बोलता हूँ अपनी पत्नी को पानी दो तो कहती जाओ उससे मांगो, मैं बोलता हूँ खाना दो तो कहती जाओ उससे मांगो। हाँ तो क्या बोले तुम्हें फूल हार पहना है कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है, डेढ़ साल तक उस बच्ची को परेशान किया है, तो क्या करे? अब बच्ची <laughs> मेरी उम्र की है, मैं भी बच्ची, वो भी बच्ची, हम दोनों बच्चियां हैं फ्रेंड्स। लेकिन सच में उसने जितना झेला है चौबीस साल की उम्र में भाई, वो तो भाई बहुत ज़्यादा भाई सराहनीय है वो, या तो ये कहो दुख की बात है, सराहनीय तो खैर क्या ही है, जिसको ऐसा पति मिले नार्सिस्ट एकदम, मतलब इसको चाहिए कि अभी भी गुलामों की तरह काम करे, पानी ला, खाना ला, अरे तुम्हारे हाथ नहीं है, तुम तो एजुकेटेड हो ना, टीचर हो, तो तुम्हें खुद का काम करना नहीं आता, क्यों नहीं करते हो? और कहता है मैं किसी के बाप का गुलाम नहीं हूँ। अगर ये जो हरकत हुई है, सब बोल बताना, ये सेम काम अगर किसी औरत ने किया हो, अब देखो औरत ने किया है तो कितने आप पीछे पड़ गए हो। कोई तो ना रेखा का एग्जाम्पल दे रहा था कि Manisha तुम ना, हम, तुम ना चुपचाप रहो, शांत रहो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। रेखा ने भी बहुत कोशिश की थी अमिताभ का घर तोड़ने की, लेकिन अभी भी देखो जया पति पत्नी है उसकी और रेखा दर बदर भटक रही है। पहली बात, अमिताभ के तो दो बच्चे थे, अमिताभ की पत्नी थी रेखा कुंवारी थी, तो अमिताभ ने एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चलाया क्यों, है ना? वो जो है भाई अच्छा एक्टर हो सकता है, लेकिन अफेयर चलाए मतलब अपनी बीवी को धोखा देना।
ती, तीसरी बात की रेखा जो है अपनी चॉइस से जो है अभी भी कुंवारी है, अगर चाहे तो अभी भी उसको जवान लड़की से उसकी शादी हो जाए, है ना। वो अपने दम पे बनी हुई स्टार है, अमिताभ हो चाहे रेखा हो, दोनों अपने दम पे बने हुए स्टार है, तो बाई चॉइस वो कुंवारी है, उसके कौन शादी नहीं करेगा अगर करना चाहे तो। तीसरी बात की अगर रेखा गुनहगार है तो वो कम नहीं है दो बच्चे का बाप जिसने अफेयर चलाया था वो, जस्ट because वो उनका अभी जो है एक अच्छे एक्टर है, महानायक है सदी के, उसका मतलब ये नहीं कि उनकी गलती कम है, गलती तो उनकी भी है। वहाँ वो भी सेम यहाँ पे भी हो रहा है ना कि जो neha है वो घटिया औरत है, वो बुरी औरत है, लेकिन वो आदमी एकदम सही हो गया क्योंकि Manisha से सिंपैथी है, इसलिए ना उस आदमी को आप सही कर रहे हो। Manisha से सिंपैथी रखो लेकिन उस आदमी को ये मत बोलो कि भाई वो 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 कोई नार्सिस्ट आदमी है एकदम। मैंने तो कल उसको लाइव में देखा, बाप रे कितना घमंड है इस आदमी के अंदर भाई। और जो औरतें हैं वो चुप बैठी थी इसको सुनने के लिए जब उसके उसके साथ बदतमीजी करी। अरे पहली बात तो किसी औरतों के बीच में बैठने लायक नहीं है ये आदमी जिसने ये भाई बहन के रिश्ते को गंदा किया। दूसरी बात क्यों आप चुप हो रहे हो, इसको बोलने मत, क्यों इसके साथ लाइव ही करनी भाई, ऐसे आदमी को इग्नोर करो, ठीक है। Manisha का साथ दे रहे हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस आदमी की जो बदतमीजी कर रहा था वो आप सह रहे थे चुपचाप। हाँ, वो जो पति पत्नी है, वो जो पति पत्नी क्या नाम है उसका जो औरत बन बनकर वीडियो बनाता है, कुछ अंशु आ, कुछ तो है अंकुश की अंशु सकने सक्सेना कुछ नाम है उसका। उसने क्या करा ना, neha ने शायद उसको अप्रोच किया था कि सब पे तुम अगर रोस्ट वीडियोस बना रहे हो, मुझ पे, alka पे, फिर बहुत सारे लोगों पे तुमने अगर ये रोस्ट वीडियो बनाया तो सुमित पे भी बनाओ, क्योंकि सुमित भी मेरे साथ व्यूज़ के लिए आया था। देखो ये हंड्रेड परसेंट सही बात है, हंड्रेड परसेंट सही बात है। कोई जो बेटी बेटी के लिए होता ना तो आज भी बेटी को पूछता था वो, है ना, बेटी को माँ और नाना नानी पूछ रहे हैं, वो नहीं पूछ रहा। तो व्यूज़ के लिए था कि अच्छा बन गया था महान कि देखो एक विधवा औरत के साथ शादी करी, एक बच्ची को बाप का प्यार मिलेगा वगैरह वगैरह। तो नहीं ना, तुरंत neha से पहले तो उसके वहाँ से सब डिलीट हो गया, वीडियोस वगैरह वगैरह। ये दर्शाता है, ठीक है। बोलना बहुत आसान होता है बेटी बेटी, लेकिन ये नहीं होता। तीसरी बात, अगर कोई आपसे पर्सनली मैसेज करे या तो कोई आपको अप्रोच करे, कुछ भी करे, तो दुनिया के सामने क्योंकि उसका बुरा वक्त चल रहा है, उसके फेवर में कुछ नहीं जा रहा है और आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है अगर आप उनके साथ कोलैब करोगे तो आपको शायद से ऑडियंस इतना पसंद ना करे, तो उसके बुरे वक्त के चलते उसकी धज्जियाँ उड़ाना, दोस्ती के नाम पे कलंक हो आप। और ये सब सही नहीं लगता कि किसी के अगर फेवर में सब कुछ जा रहा है तो बस उसी के वो सब करो, इसने हमें ये करा हम लेकिन हम नहीं करेंगे, इस बेशर्मी की बात हो गई है। किसी की चैट्स लीक करना, किसी को ये बोलना अपने कंटेंट के लिए, अपने व्यूज़ के लिए, ऐसे व्यू भाई तेल लेने जाए। एक रिस्पेक्ट होती है, प्राइवेसी होती है, ठीक है, कि भाई ठीक है चलो आज रिश्ते ख़राब है, पहले तो नहीं थे, पहले सब कुछ ठीक था, लेकिन आपने वो नहीं रिस्पेक्ट करी। neha ने जो है बताया कि उसके एंड से सब कुछ अब शादी वगैरह ख़त्म हो गई, शादी वादी उसकी हो नहीं रही है, अब वो ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। बिल्कुल देखो आगे बढ़ जाना चाहिए, सही डिसीजन है। व्यूज़ चाहे नॉर्मल आए जो भी आए, अपने डेली ब्लॉग्स डालो, जिसको बोलना है बोले। तुम्हारा घर अगर व्लॉगिंग से ही चलता है तो इग्नोर करके चलो। अगर उस आदमी को सबको हर किसी की लाइफ में जाके बेशर्मों की तरह सबको इसके साथ बदतमीज़ी कर सकता है, जबकि उसका भी इक्वली दोष है, तो तुम क्यों अपना ब्लॉग नहीं डाल सकते? बिल्कुल मूव ऑन कर लो भाई, जाने दो ये सब कंट्रोवर्सी कॉन्ट्रोवर्सी, जिसको देखना है देखे, ना देखना है ना देखे, सिंपल सी बात है। जो नहीं पसंद करता ना देखे, यही बात है। और सब लोग ये बोले हैं कि वो अगर कमेंट सेक्शन बात ऑन करे तो हम उसकी धज्जियाँ उड़ा दे। वो आदमी की क्यों नहीं धज्जियाँ उड़ाई जाती है? वो तो बहुत वो हो गया उसको तो। अरे औरतें कैसी बात कर रही है कि उस पर वशीकरण किया था, उस पर ये किया था। इक्कीसवीं सदी में कौन किस पे वशीकरण पे आज भी बिलीव करते हो? ऐसा होता तो भाई मैं तो सबसे पहले वशीकरण है उस इंसान को करती जो कि सबसे पावरफुल है, एलन मस्क। उस पर वशीकरण करके उसका सब कुछ ले लेती और मैं फिर टेस्ला के ऑनर बन जाती थी। कुछ भी मतलब ना सर ना पैर, वशीकरण वशीकरण क्या होता है भाई? अगर इतना ही वो ज़्यादा उस पर वशीकरण का असर होता है तो नेहा नहीं, कल को कोई और औरत भी वशीकरण करके उस पर ये कर लेगी। और भाई मैं ये बोलती हूँ उस आदमी में है क्या जो वशीकरण करवाए औरतें उसके लिए? को, कोई होना भी तो चाहिए इंसान में कि चलो चलो कोई है अच्छा है मतलब सही, चलो तो कोई कराए, है क्या जो वशीकरण कराए? और भाई Manisha रानी, मुझे पता है तुम तुम्हारे साथ गलत हुआ है और जो भी जिस चीज़ से तुम गुजर रही हो, क्योंकि वो नार्सिस आदमी है, ये तो मुझे समझ आ गया उसको लाइव में देखकर। और जिस तरह मैंने इसके बेचारी के ब्लॉग देखे, परेशान है कि मिस्टर राज की कोई गलती नहीं, मैं अभी भी तुम्हें जो अंधेरे में रख रहा है उसी की सारी गलती, तुम्हें बेवकूफ़ बना रहा है क्योंकि तुम सीधी पड़ती हो उसके सामने, सीधी पड़ती हो, इस वजह से वो और बेवकूफ़ बनाया जा रहा है और तुम बेवकूफ़ बन भी रही। और ये आदमी बोलता है अरे तुमने क्यों बो-, बोला, तुमने उसको क्यों बोला, तुमने उसको क्यों बोला, सृष्टि ने क्यों बोला, उसने क्यों बोला, अंकुश की बीवी ने क्यों बोला। अरे भाई तुम उसके साथ बैठो आराम से, सब सुलझाओ फिर। हाँ इंटरनेट पे लाना है, सब कुछ करना है, उससे अच्छा तो तुम सुलझाओ। और तुम दोनों को मुझे लगता है ना कपल थेरेपी सेशंस की ज़रूरत है, तभी तुम दोनों के बीच में सब कुछ ठीक होगा। बाकी ये ग-, कुछ झगड़े झंझट करके कुछ होगा नहीं। और नॉर्मली ये एक्सपेक्ट करना कि तुम्हारी बीवी नॉर्मल हो जाए कुछ ही दिनों में, ये तो नहीं होता भैया, इतनी जल्दी कोई नॉर्मल नहीं होता। जो स्कार्स दिए हैं तुमने डेढ़ साल में, उसको भाई हील करने में टाइम तो लगेगा ही। बाकी ठीक है भाई, Manisha का भी मुझे लगता है कि इतनी वो है नहीं चालाक वालाक जितना ये आदमी है, सीधी सादी है लड़की बेचारी, स्मॉल टाउन टाइप गर्ल, और ज़्यादा उसको ये चालबाजी आती नहीं जितना इसके पति को आती। बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटिव आदमी है, बहुत ज़्यादा। मैंने देखा किसी को बोलने नहीं दे रहा था लाइव में अपनी बातों से। एक बात बताओ, तुम इंग्लिश झाड़ने से सही हो जाओगे तुम्हें लगता है? हाँ, इंग्लिश झाड़ने से तुम सही हो गए? और वहाँ पे क्यों भाई ये झाड़नी इंग्लिश, तुम्हारे व्लॉग तो हिंदी में रहते हैं, which means कि तुम्हें इंग्लिश हिंदी अच्छे से बखूबी से आती है, तो वहाँ पे क्यों जहाँ पे औरतें बोल रही थी कि भाई आप हिंदी में बोलो, हिंदी में, नहीं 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 नहीं, आप कुछ सही नहीं हो जाते इंग्लिश झाड़ने से। और किसी ने बराबर जो इसका आईना भी दिखाया था कि आप सही नहीं हो गए ये सब करने से। सही बात है भाई। बाकी देखो नेहा ने तो अपनी नॉर्मल व्लॉगिंग शुरू कर दी, अब ये लोग जो है अपनी वजह से अपना घर तोड़ रहे हैं, जो भी करे, स्पेशली ये Sachin है ना, एरोगेंस के चक्कर में, तो ये इनकी गलती है ना कि दूसरे की, वो तो अलग हो गया, उसने बोल दिया कि भाई अब मैं नहीं आऊँगी। तो अभी भी अगर तुम्हारा रिश्ता ख़राब है तो तुम्हारी गलती की वजह से, तीसरे की नहीं, ठीक है।
बाकी भाई Manisha के लिए तो मैं यही कहूँगी कि थोड़ा बहुत समझे ये बात को कि कोई भी जो है किसी की वजह से उसका रिश्ता नहीं ख़राब हो रहा है, तुम्हारे पति की वजह से ख़राब हो रहा है। बहुत ज़्यादा नार्सिस्ट आदमी है, थोड़ा सीखो, स्ट्रांग बनो और उसको उसकी भाषा में जवाब दिया करो, तब जाके उसका अकल ठिकाने पे आएगी, ठीक है। चलिए फिलहाल के बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।